हेलो my dear friend, मैं दीक्षा चौधरी, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Sankalp Hamara में। आज की इस वीडियो में हम Respiratory System के बारे में जानेंगे। इससे पहले की वीडियो के इससे पहले की वीडियो में हमने डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में पढ़ा और आज हम रेस्पिरेटरी यानी Respiratory System के बारे में जानेंगे। तो Respiratory System क्या है पहले ये जानेंगे। श्वसन तंत्र क्या है, यानी ऐसे अंगों का समूह, ऐसे ऑर्गन्स का ग्रुप जो श्वसन में सहायता कर रहे हों, सहायक हो, उनको हम क्या बोलेंगे? Respiratory System बोलेंगे। यानी ऐसे अंगों का समूह, ऐसे ऑर्गन्स का group of organs which helps breathing are called या is called Respiratory System. यानी ऐसे अंगों का समूह जो हमें श्वसन में सहायता प्रदान करे उनको हम क्या बोलेंगे? Respiratory system के अंतर्गत हम उनका अध्ययन करेंगे। अब Respiratory System के अंतर्गत पहले हम जानेंगे, ये मानव के Respiratory System है कि मानव में Respiratory System, श्वसन तंत्र किस तरह का होता है। तो Respiratory System में सबसे पहले हम जानेंगे कि मानव में कौन-कौन से अंग उसके श्वसन तंत्र के अंतर्गत आएंगे। श्वसन तंत्र आप कहाँ से स्टार्ट करते हैं? नोज से। सबसे पहले एयर हमने कहाँ से ली? नोज से। नोज के बाद वो कहाँ आएगी? अब नोज में भी कई भाग होंगे, वो अभी हम आगे बात करेंगे। पहले मैं मोटे-मोटे थोड़े भागों के बारे में जानकारी दे देती हूँ। तो नोज के बाद जो एयर है वो फेरिंग्स में आएगी। फेरिंग्स यानी मुख को, मुंह को खोलिए, आ मुंह के अंदर का जो आपको सामने वाला भाग दिख रहा है, सामने वाला भाग दिख रहा है, उसको हम क्या बोलेंगे? फेरिंग्स। यानी कुछ जब आप मुंह को ओपन करोगे तो इस तरह कुछ आपको ये दिखेगी, साथ में ये, तो ये वाला जो यहाँ टीथ, यहाँ टंग मान लीजिए, तो ये जो सामने बिल्कुल भाग आपको दिख रहा है मुंह को खोलने पर, उसको हम क्या बोलेंगे? फेरिंग्स बोलेंगे। इसे मैं बता देती हूँ अभी। फेरिंग्स के बाद एयर कहाँ जाएगी? लैरिंग्स में। फेरिंग्स में भी हमारे दो पार्ट होंगे। फेरिंग्स में क्या होगा वो हम अभी आगे जानेंगे, पहले मैं आपको थोड़ा थोड़ी बता देती हूँ। चलो, फेरिंग्स के बाद एयर कहाँ जाएगी? लैरिंग्स में। लैरिंग्स के बाद लैरिंग्स को हम क्या बोलेंगे? साउंड बॉक्स भी बोलेंगे। उसके बाद एयर जाएगी wind pipe में। wind pipe को wind pipe बोलेंगे या बोलेंगे Trachea, जो किससे घिरी हुई होगी ऊपर? कार्टिलेज से। रिंग ऑफ इसके क्या होंगी? कार्टिलेज। उसके बाद जो ये wind pipe है ये दो भागों में इस तरह बट जाएगी। ये दो भागों में बटने के बाद जो इसके ये वाले भाग हैं इनको हम क्या बोलेंगे? ब्रोंकी। ब्रोंकी इसका प्लूरल नाम है और ब्रोंकस इसका सिंगुलर नेम है। तो हम ब्रोंकी बोलेंगे क्योंकि प्लूरल में ही हमें बातें करनी है, सिंगुलर में तो हम बातें कोई कर ही नहीं रहे, तो हम क्या बोलेंगे? ब्रोंकी। उसके बाद ये ब्रोंकी ही ऐसे छोटे-छोटे भागों में बट जाएंगी, इनको हम क्या बोलेंगे? ये जो छोटे-छोटे भाग हैं ये वाले, इनको हम क्या बोलेंगे? ब्रोंकियोओलस। ब्रोंकियोओली हम बोलेंगे सिंगुलर में और ब्रोंकियोओलस ई एस, इसमें एस जुड़ जाएगी तो प्लूरल हो जाएगा। तो ब्रोंकियोओलस बोलेंगे हमें, ब्रोंकियोओलस से काम है, किसी एक भाग से थोड़े काम है हमें।
लेकिन ये जानकारी के लिए बताया है कि सिंगुलर को ब्रोंकिओली बोलेंगे और प्लूरल को ब्रोंकियोलस बोलेंगे। इसके बाद जो ये इस तरह की शेप है, इसको हम बोलेंगे Alveoli. Alveoli प्लूरल में है और सिंगुलर में एल्वियोलस, एल्वियोलस। सिंगुलर में एल्वियोलस और प्लूरल में क्या है? Alveoli. उसके बाद नीचे होगा जो ये हमारी फेफड़े हैं यानी लंग्स हैं, इनकी बाहर वाली लेयर को हम, लेयर जो है वो किससे बनी होगी? प्लियोओरा, प्लियोओरा से, प्लियोरा से बनी है ये। उसके बाद जो नीचे ये है, ये हमारे Diaphram है। Diaphram हमारे सांस लेने में, फेफड़ों को ऊपर और नीचे करने में मदद करते हैं। अब सबसे पहले हम ये जानेंगे Respiratory system के अंतर्गत कि जब हम सांस लेते हैं और छोड़ते हैं तो उस क्रिया को हम क्या बोलते हैं? Breathing. क्या बोलते हैं? Breathing. सांस लेने और छोड़ने की क्रिया को हम क्या बोलेंगे? Breathing. अब इस Breathing को हम दो भागों में डिवाइड करेंगे। वो दो भाग कौन से होंगे? एक भाग होगा हमारा सांस लेना और दूसरा भाग होगा हमारा सांस छोड़ना। तो सांस लेने वाले भाग को हम क्या बोलेंगे? Inhalation, Inhalation, Inhalation. और सांस छोड़ने वाले भाग को हम क्या बोलेंगे? Exhalation, exhalation, exhalation. Inhalation में क्या होगा? जब हम एयर को अंदर लेंगे, यानी एयर को क्या लेंगे? अंदर लेंगे, सांस को अंदर लेंगे, तो उस क्रिया को हम क्या बोलेंगे? Inhalation. उसके बाद जब सांस को हम बाहर छोड़ेंगे तो उस क्रिया को हम क्या बोलेंगे? Exhalation. अब जैसे वायुमंडल में केवल ऑक्सीजन तो है नहीं, वायुमंडल में सभी प्रकार की गैसें हैं। ऑक्सीजन भी है, नाइट्रोजन भी है, हीलियम भी है, और भी अन्य ऐसी CO2, carbon dioxide भी है, इसी तरह अलग अलग गैसें हैं। तो हम केवल ऑक्सीजन थोड़ी ले रहे हैं, हम तो एयर ले रहे हैं, एयर ले रहे हैं हम, तो एयर में सभी प्रकार की गैसेज हैं। तो अब इन गैसेस की मात्रा जब हम ऑक्सीजन को ले रहे हैं अंदर, यानी जब हम Inhalation कर रहे हैं एयर की, तो उसमें कौन सी गैस किस मात्रा में होगी ये जानेंगे। तो Inhalation में फर्स्ट हमारा क्या था? Inhalation, इसे मिटा देती हूं मैं। Inhalation में जो हमारी O2 होगी, ऑक्सीजन, वो कितनी मात्रा में होगी? ऑक्सीजन हमारी 21% होगी यहाँ पर Inhalation में। जब हम सांस को अंदर ले रहे हैं तो ऑक्सीजन हमारी कितनी जा रही है? 21% अंदर हमारे ऑक्सीजन जा रही है। उसके बाद CO2, carbon dioxide कितनी जा रही है? 0.03%। फिर उसके बाद नाइट्रोजन कितनी जाएगी? नाइट्रोजन जाएगी 78%। कुछ वायुमंडल में नमी भी होगी, नमी होगी तो वो नमी भी जाएगी, तो यानी वाटर लिख लेते हैं।
या वाटर रहने दीजिए, वाटर भी होगा तो कुछ जब नमी जाएगी तो वो नमी क्या जाएगी, कम जाएगी, इतनी नहीं जाएगी। उसके बाद Inhalation के सेकंड के बाद Exhalation में देखेंगे कि ये कितनी मात्रा में निकलेंगे। ये जितनी मात्रा में अंदर गैसेस, यही गैसेस नहीं है और भी अन्य गैसेस हैं, ये मैंने कुछ ही गैसेस के अनुपात लिखे हैं, हीलियम भी है और भी वायुमंडल में बहुत सारी गैसेस हैं, तो सभी गैसेस थोड़ी थोड़ी मात्राओं में जाएंगी। तो इसके बाद Inhalation के बाद Exhalation में, यानी जितनी हमने गैसेस का अनुपात लिया, मान लीजिए हंड्रेड परसेंट गैसेस लिए हमने वायुमंडल में हंड्रेड परसेंट गैसेस, तो हम हंड्रेड परसेंट ही रिलीज करेंगे, बस उनका रेशियो बदल जाएगा। रेशियो कैसे, यहाँ ऑक्सीजन ज्यादा है तो यहाँ ऑक्सीजन Exhalation में कम हो जाएगी, यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा हो जाएगी। तो ये जानेंगे कि कार्बन डाइऑक्साइड क्यों ज्यादा हुई और ऑक्सीजन क्यों कम हुई। तो Exhalation में हमारी CO2 यानी O2 oxygen कितनी परसेंट होगी, 17% निकलेगी ऑक्सीजन, और CO2 हमारी कितनी निकलेगी, 4.6 लगभग अप्रोक्सीमेटली, यानी पेपर में 4.6 4.5 लग, लगभग इतने ही देगा। तो अप्रोक्सीमेटली CO2। Nitrogen हमारी 78% ही निकलेगी, और यहाँ जो वाटर या नमी होगी वो ज्यादा निकलेगी। वो ज्यादा क्यों निकलेगी वो हम जानेंगे। तो हमने देखा Inhalation में गैसों की मात्रा कितनी थी, CO2 की 21%, CO2 की 0.3% और नाइट्रोजन की 78%। उसके बाद Exhalation में देखा O2 की 17% और CO2 की 4.6% एंड नाइट्रोजन की 78%। अब जानेंगे कि यहाँ CO2 की मात्रा तो कम है और यहाँ ज़्यादा है, और यहाँ O2 की मात्रा ज़्यादा है, यहाँ कम है, यानी O2 का यूज हुआ है हमारी बॉडी के अंदर, तभी तो वो कम हुई है, तभी वो कम निकली है। और CO2 हमारे अंदर ज़्यादा प्रोड्यूस हुई है, हमारी बॉडी के अंदर बनी है CO2, तभी क्या है इसकी मात्रा बढ़ी है। वरना अगर कुछ चेंजेस नहीं होगा, हमारे अंदर CO2 use नहीं होगी, तो CO2 यहाँ पर कम क्यों होगी, सॉरी O2 यहाँ पर क्यों कम होगी, यूज हुई है तभी तो वो कम हुई है। किसी चीज को आप यूज करोगे तभी तो वो घटेगी, अगर नहीं करोगे तो वो घटेगी नहीं। और यहाँ पर CO2 तो कम जा रही है, लेकिन क्या हो रही है, प्रोड्यूस ज्यादा, निकल ज्यादा रही है, Exhalation ज्यादा हो रहा है, तो यानी CO2 हमारी बॉडी के अंदर क्या है, प्रोड्यूस हुई है, जिसकी वजह से CO2 की मात्रा ज्यादा आई है। अभी जानेंगे ये CO2 कैसे प्रोड्यूस हुई है। पहले थोड़ा सा पार्ट समझेंगे यहाँ पर, यानी हम जब एल Alveoli पर आएंगे तब इसके बारे में जानेंगे कि ये ये ऐसी बातें क्यों हुई हैं। फिलहाल आप इनको समझ लीजिए या लिख लीजिए। अभी जब हम Alveoli Alveoli में आएंगे तब जानेंगे कि ऐसा क्यों हुआ है, क्योंकि Alveoli के बाद जो ऑक्सीजन है वो कहाँ जाएगी हमारी बॉडी में, जो हीमोग्लोबिन है यानी ब्लड ब्लड क्या करेगा, थोड़ा सा बता देती हूँ यहाँ पर। ब्लड क्या करेगा, यहाँ से हीमोग्लोबिन, ब्लड में हीमोग्लोबिन लेके जाता है ऑक्सीजन को, तो वो ऑक्सीजन को लेकर जाएगा, कहाँ जाएगा, सेल्स के पास जाएगा। हमने फर्स्ट चैप्टर में ही पढ़ा था सेल के अंतर्गत कि सेल में जो आ, सेल होती है उनके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया होता है, तो वहाँ क्या चलता है, ऑक्सीकरण, ऑक्सीश्वसन चलता है, वहाँ एटीपी का निर्माण होता है। एटीपी अड़तीस एटीपी बनते हैं तो क्या होता है, एक ग्लूकोज बनता है, जिससे क्या होती है, ऊर्जा मिलती है, ऊर्जा भी बनती है साथ में। तो वो वाली प्रक्रिया वो वाली प्रक्रिया यहाँ पे होगी। तो जब हीमोग्लोबिन इसे हर सेल्स के पास लेकर जाएगा, हर हर हमारी बॉडी में क्या है, सेल्स सेल्स बने, सेल्सों से मिलकर बनी है, तो जब ये सेल्सों के पास लेके जाएगा तो माइटोकॉन्ड्रिया लेगी, ऑक्सीजन को लेगी, तो ऑक्सीजन क्या करेगा, वहां पर ऑक्सी श्वसन चलेगा, ऑक्सी ऑक्सी श्वसन चलेगा, उसके बाद एटीपी वगैरह बनेंगे और CO2 भी रिलीज होगी। तो CO2 release हुई है उस एटीपी के बनने से, ग्लूकोज के बनने से, क्या है, CO2 release हुई है, तो यहाँ पर CO2 की मात्रा इसीलिए बढ़ी है और O2 की मात्रा यहाँ पर O2 oxy श्वसन चलाया तो O2 की मात्रा यहाँ पर यूज की गई है, उसमें ग्लूकोज बनाया है, उससे हमें ऊर्जा मिल रही है उससे। तो ऑक्सीजन क्यों कम रिलीज हुई है, यानी हमने ऑक्सीजन का यूज किया है हमारे बॉडी के अंतर्गत, तो इसकी वजह से ऑक्सीजन कम मात्रा कम निकली है और और O2 CO2 की मात्रा ज्यादा निकली है, क्योंकि एटीपी यानी ऑक्सी श्वसन के चलते हुए क्रेब्स चक्र जो हमने पढ़ा था उसमें क्या है, CO2 release होगी, इसकी वजह से CO2 की मात्रा ज्यादा बढ़ गई है। अब जानेंगे सबसे पहले हम एयर किससे लेंगे, शरीर के किस भाग से हम एयर लेंगे। Breathing सिस्टम का सबसे पहला हमारा वो ऑर्गन कौन सा होगा, नोज। नोज से हम एयर लेंगे। कुछ लोग बोलेंगे माउथ, माउथ माउथ से भी हम एयर ले सकते हैं, लेकिन माउथ कायदे में सही तरीका नहीं है, क्योंकि एयर लेने नाक से ही सांस ली जा सकती है और मुंह मुख से भी ली जा सकती है। कभी कभी बीमार जब होते हैं तो हम मुंह से ही लेते हैं, लेकिन नाक के थ्रू हमें लेना सही क्यों है, क्योंकि नोज में बहुत सारे जो छोटे छोटे पार्टिकल होते हैं वो वहीं रुक जाते हैं, गंदगी जो होती है वो नोज में रुक जाती है, लेकिन माउथ में ऐसा नहीं है। माउथ में आप पूरी एयर ले रहे हैं तो यानी पूरी एयर लोगे तो वो गंदगी भी साथ आपके कहाँ तक जाएगी, लंग्स तक जाएगी, इसी वजह से नोज से लेना सही है। तो जब सबसे पहले हम किससे सांस लेंगे, यानी एयर किससे लेंगे, नोज से, नोज से लेंगे, तो यानी नासा छिद्र से लेंगे। नासा छिद्र के बाद क्या आएगा, नासा कपाट। नासा कपाट हमारे इस तरफ होगा, नाक के इस भाग में एक क्या होगा, एक ब्रेकर होगा, ब्रेकर टाइप, उसको हम क्या बोलेंगे, नासा कपाट। इस नासा कपाट में एक चिपचिपा सा पदार्थ होगा जिसको हम म्यूकस बोलेंगे। ये म्यूकस क्या काम करेगा, जो भी डस्ट, यानी पहले नासा छिद्र में हमारे यहाँ तक क्या होंगे, नासा छिद्र में क्या होंगे, बाल होंगे।
ये हेयर्स होंगे, वो बाल क्या करेंगे, जो धूल के जो जो थोड़े मोटे मोटे या थोड़े भारी से डस्ट पार्टिकल है उनको वो बाल रोक लेंगे। तो नासा छिद्र तक यहाँ तक बाल रुक चुके हैं, सॉरी वो डस्ट पार्टिकल रुक चुके हैं। लेकिन उसके उसके बाद भी अगर बहुत छोटे छोटे पार्टिकल हुए तो उन्हें कौन रोकेगा? उसके बाद गॉड ने क्या बनाया, यहाँ पर एक नासा कपाट बनाया, यानी ब्रेकर टाइप में। नासा कपाट क्या करेगा, नासा कपाट में एक चिपचिपा पदार्थ होगा म्यूकस। म्यूकस क्या करेगा, जो भी डस्ट पार्टिकल होंगे उन्हें रोक लेगा यहीं पर, तो जिसकी वजह से गंदगी क्या है, एयर थोड़ी फिल्टर होकर जाएगी। उसके बाद म्यूकस के ऊपर एक और पदार्थ होगा जिसको हम ऑल्फैक्टरी बोलेंगे। क्या बोलेंगे? Olfactory, olfactory tree lobe, olfactory lobe. ये म्यूकस के पास ही होगा अल्फैक्टरी लोब। ये क्या काम करेगा, अल्फैक्टरी लोब यानी हमें जो खुशबू या सुगंध का एहसास होता है वो किसकी वजह से हो रहा है, वो अल्फैक्टरी लोब की वजह से ही हो रहा है। ये पदार्थ अल्फैक्टरी लोब होगा जिसकी वजह से हमें खुशबू या किसी सुगंध का एहसास होगा, खुशबू बदबू या कुछ भी चीज़ है, स्मेल या कोई भी अच्छी सुगंध है तो उससे एहसास किसका होगा, अल्फैक्टरी के, अल्फैक्टरी लोब के थ्रू हमें होगा। अब उसके बाद जानेंगे नॉस्ट्रिल्स के हमने भागों के बारे में बात की। अब नॉस्ट्रिल के थ्रू एयर कहाँ आएगी, फेरिंग्स में आएगी, यानी मुख के सामने वाले भाग जो है, जब आप देखोगे अपने मुख को, मुख को खोल के देखोगे, सामने वाला भाग जो होगा वो होगा फेरिंग्स। फेरिंग्स एक ऐसा पार्ट है जहां एयर यानी एयर और साथ में भोजन दोनों एक साथ मिलेंगे, भोजन और वायु क्या दोनों एक साथ मिलेंगे। यही एक ऐसा पार्ट है फेरिंग्स जहां एयर और भोजन दोनों एक साथ मिलेंगे। अब फेरिंग्स ही अलग करेगा भोजन के भाग को। अब फेरिंग्स के बाद जो भोजन है वो किस नली में जाएगा, डाइजेस्टिव सिस्टम में हमने पढ़ा ऑसियोफेगस में जाएगा, यानी इसके थ्रू क्या है, एक ऑसियोफेगस भी गई हुई है। ये क्या है, मान लीजिए ऑसियोफेगस या आहार नाल, ऑसियोफेगस या आहार नाल ऑसियोफेगस के थ्रू गई हुई है, तो भोजन जो है वो ऑसियोफेगस में जाएगा और जो एयर है वो किस में जानी चाहिए, wind pipe यानी Trachea में जानी चाहिए। अब यहीं पर सबसे ज्यादा टिपिकल होगा, क्योंकि खाना जब हम खाना खाते हैं तो क्या बोलते हैं कि खाना खा खाने खाना खाने वक्त बोलिए मत, हंसिए मत, क्या खाना अटक जाएगा, श्वास नली में चला जाएगा, उसके बाद क्या टीबी की प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे कभी पानी चला गया तो श्वास नली में पानी चला जाए तो क्या टीबी की प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये सब के लिए हमें मना करते हैं खाना खाने वक्त, तो वो क्यों करते हैं? अब यही बात है कि फेरिंग्स में आकर भोजन और वायु एक साथ मिल रहे हैं। अब भोजन को अलग पाइप में यानी ऑस्टियोफेगस में भेजना है, और एयर को अलग पाइप यानी Trachea में, wind pipe में भेजना है। अब यहाँ पर एक संरचना पाई जाएगी। फेरिंग्स जो है भोजन में किसके थ्रू जाएगा, यानी भोजन फेरिंग्स और ओसियोफेगस के बीच में एक द्वार होगा, उसको हम क्या बोलेंगे, यानी ये एक ब्रेकर टाइप में द्वार या फिर निगल द्वार, उसे निगल द्वार या गैलेट बोलेंगे। यहाँ पर एक द्वार होगा, उसको हम क्या बोलेंगे, निगल द्वार या गैलेट। यहाँ लिख देती हूँ मैं, निगल द्वार या गैलेट। तो फेरिंग्स और ओसियोफेगस के बीच में क्या होगा, निगल द्वार या निगल द्वार या गैलेट होगा। पेपर में पूछेगा क्वेश्चन, पूछ चुका है ये क्वेश्चन कि भोजन फेरिंग्स को और ओसियोफेगस को आ, कौन जोड़ता है, ओसियोफेगस और फेरिंग्स को कौन जोड़ता है, तो कौन जोड़ता है, निगल द्वार यानी गैलेट जोड़ता है। उसके बाद फेरिंग्स और wind pipe यानी Trachea को कौन जोड़ता है, लैरिंग्स। कौन जोड़ता है, लैरिंग्स। अब चूंकि हम डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में पहले पढ़ चुके हैं, तो अब हम क्या पढ़ेंगे, Respiratory system पढ़ेंगे। और फेरिंग्स के नीचे लैरिंग्स पाया, लैरिंग्स कहाँ पाया जाएगा, फेरिंग्स के नीचे लैरिंग्स पाया जाएगा। लैरिंग्स जो है वो साउंड बॉक्स होगा, यानी हमारी जो साउंड प्रोड्यूस हो रही है वो किसकी वजह से हो रही है, लैरिंग्स की वजह से हो रही है। इसको हम इसीलिए साउंड बॉक्स बोलेंगे। जैसे कभी आपने गूंगों में देखा होगा तो उनकी टंग क्या है, टंग तो काम नहीं करती, लेकिन उनकी जो लैरिंग्स है वो काम करती है, जिसकी वजह से वो कुछ कुछ धुन निकाल पाते हैं, आ उ ई इस तरह, मतलब कुछ बोल पाते हैं। ज्यादा टंग को ऊपर शब्द तो बोल नहीं पाते, लेकिन कुछ अपनी भाषा में ऊ आ ई कुछ इस तरह बोलते हैं वो। तो वो किसके थ्रू बोलते हैं, लैरिंग्स की वजह से, यानी इसको हम साउंड बॉक्स बोलेंगे। लेकिन जिसका लैरिंग्स ही खराब होगा, साउंड बॉक्स ही खराब होगा, वो बिल्कुल भी साउंड प्रोड्यूस ही नहीं कर पाएगा, वो बिल्कुल साउंड निकाल ही नहीं पाएगा, वो कुछ भी नहीं बोल पाएगा। तो इसका लैरिंग्स खराब है, उसका क्या है, वो कोई साउंड प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा, इसीलिए हम इसको साउंड बॉक्स कहते हैं, क्योंकि यही हमारा क्या है, साउंड बॉक्स है। अब जो लैरिंग्स है, लैरिंग्स में एक कपास की तरह क्या होगा, एक ब्रेकर टाइप में होगा, कुछ इस तरह से। दूसरे पेन लिखाती हूँ मैं, कुछ इस तरह से एक ब्रेकर टाइप में होगा, यानी कुछ इस तरह से। ये क्या काम करेगा, जब हम भोजन खाएंगे, अब भोजन को खाएंगे, साथ में एयर भी जा रही है, अब भोजन इसी नली में जाना चाहिए, उसके लिए अब ये नली बंद होनी चाहिए, क्योंकि क्या पता भोजन इसमें चला जाए, कुछ नहीं कह सकते। तो जब भोजन ऑसियोफेगस में जाएगा तो ये क्या है, ये इसको बंद कर लेगी।
wind pipe को बंद कर लेगी फेरिंग्स में। ये सब किस, ये लैरिंग्स में है, ये सब क्या है, लैरिंग्स के अंतर्गत है। इस तरह की एक संरचना पाई जाएगी जिसको हम क्या बोलेंगे, एक संरचना पाई जाएगी जिसको हम एपिग्लॉटिक्स बोलेंगे। एपिग्लॉटिक्स, एपिग्लॉटिक्स, एपिग्लॉटिस, इस तरह की एक संरचना पाई जाएगी ब्रेकर टाइप में, इसको हम क्या बोलेंगे, एपिग्लॉटिक्स बोलेंगे। मान लीजिए भोजन खाया, तो भोजन खाया तो उसके लिए ब्रेकर ये ये किस तरफ होगा, इस तरफ बंद हो जाएगा, यानी भोजन अब इस नली में नहीं जाना चाहिए, तो भोजन किस में जाएगा, सीधे फिर ऑसियोफेगस में जाएगा। ये सुविधा के लिए बनाया गया है क्योंकि अगर ये नहीं होगा तो भोजन श्वास नली में भी जा सकता है। अब यदि श्वास यानी कुछ नहीं खा रहे हम, तो ये कहाँ रहेगा, ये सीधे खड़ा रहेगा इस तरह से, यानी ये वाला क्या रहेगा, बंद रहेगा, तो सांस सीधे किस में जाएगी, wind pipe में जाएगी। इसका क्या मुख्य काम है, भोजन को निगलने में क्या कर रहा है, ये सहायता कर रहा है, गेट की तरह एक मेन काम करेगा। एपिग्लॉटिक्स के बाद लैरिंग्स में किस में पाया जा रहा है, एपिग्लॉटिक्स लैरिंग्स में पाया जाएगा। ये लैरिंग्स में जैसे हमारे में साउंड प्रोड्यूस कौन करता है, लैरिंग्स, और पक्षियों में कौन करता है, सैरिंग्स। अब उसके बाद जो सांस, जो हम सांस लेंगे, एयर लेंगे, वो किस में जाएगी, लैरिंग्स के थ्रू wind pipe में जाएगी। अब ये जो सांस के मॉलिक्यूल्स हैं वो कहाँ आ गए, मान लीजिए एयर के मॉलिक्यू मॉलिक्यूल्स ये wind pipe में आ गए। अब wind pipe में आने के बाद wind pipe को हम क्या बोलेंगे, Trachea भी बोलेंगे। जो wind pipe है वो रिंग्स ऑफ कार्टिलेज यानी कार्टिलेज की बनी हुई है, कार्टिलेज यानी उपास्थि की बनी हुई है। उपास्थि क्या है, यानी हड्डियों का सॉफ्ट रूप, थोड़ा सॉफ्ट रूप क्या है, कार्टिलेज है। जैसे हमने पिन्ना, कान का पिन्ना देखा, ये जो ऊपर वाला भाग है ये क्या है, कार्टिलेज का, यानी थोड़ा कठोर आपको महसूस होगा, लेकिन ये क्या है, इतना कठोर, बोन की तरह कठोर नहीं होगा, लेकिन थोड़ा कठोर महसूस होगा। तो ये भाग क्या है, कार्टिलेज का बना हुआ है। तो जो wind pipe है वो उसके ऊपर क्या होगा, कार्टिलेज के ऊपर ये बना, कार्टिलेज का बना होगा ऊपर से। तो कार्टिलेज का क्यों बना हुआ है, क्योंकि प्रोटेक्शन के लिए, ताकि कहीं अगर ये कार्टिलेज का ना बना हो और अगर ये दब जाए तो डेड डेथ हो सकती है, सांस नहीं आने वाली। इसकी वजह से ये क्या है, ये कार्टिलेज का ऊपर से बना हुआ है। उसके बाद जो हमारे ये दो, ये जो कार्टिलेज यानी wind pipe है, ये अगले दो भागों में डिवाइड हो गया। लंग्स कितने, दो लंग्स है हमारे, तो ये क्या है, दो भागों में डिवाइड हो गया। तो इस एक भाग को, इन दोनों भागों को, ये जो भाग है इन दोनों भागों को हम क्या बोलेंगे, ब्रोंकाई। प्लूरल वर्ड क्या है, ब्रोंकाई। इनको क्या बोलेंगे, ब्रोंकाई। अब ये ब्रोंकाई ही आगे ही पतले पतले रूपों में डिवाइड हो गई। अब इन डिवाइड भाग को हम क्या बोलेंगे, ब्रोंकियोओलस, ब्रोंकियोओलस। उसके बाद ये जो इस तरह के बलून टाइप के आपको ये शेप दिखाई दे रहे हैं, इनको बोलेंगे हम Alveoli. अब एयर ब्रोंकियो यानी Trachea से आते हुए कहाँ आएगी, ब्रोंकियो।
ब्रोंकियो में। ब्रोंकियो के बाद ये कहाँ आएगी? ब्रोंकियोओलस में। ब्रोंकियोलस में आएगी। अब ब्रोंकियोलस के बाद कहाँ आएगी? Alveoli में। अब ये Alveoli में क्या होगा? ट्रांसपोर्टेशन का काम होगा, विनिमय का काम होगा। अब Alveoli में क्या है? रक्त, ब्लड सेल्स पाई जाएंगी, कोशिकाएं पाई जाएंगी, ब्लड सेल्स, रक्त कोशिकाएं पाई जाएंगी, यानी अब इसमें रक्त भी होगा Alveoli में। तो Alveoli, जो Alveoli क्या, Alveoli में या मान लीजिए अगर छोटे छोटे पोर्स हो जाएं, छेद हो जाएं, तो इस बीमारी को हम टीबी बोलेंगे। जब इन इन्हीं एल्वियोलीज में छेद हो जाएं, छेद होने लगे, तो इसको क्या हो जाएगा? टीबी भी बीमारी हो जाएगी। और जब एली एल्वियोलीज में बलगम वगैरह जम जाए तो हम इसको क्या बोलेंगे? दमा बोलेंगे। Alveoli जाम हो जाएगी तो क्या होगा? निमोनिया की प्रॉब्लम होगी। सबसे पहले निमोनिया की प्रॉब्लम होगी, उसके बाद ही बढ़ते बढ़ते क्या है, इसमें छेद होने लगेंगे, पोर्स होने लगेंगे, तब टीबी की प्रॉब्लम होगी। या अगर इसमें बलगम जम गया तब दमा की प्रॉब्लम होगी। या एलवी की Alveoli की वजह से ही हमें ये सब ये जो प्रॉब्लम होती है, एलर्जीज और ये सब किसकी वजह से होती हैं? ये सांस की यानी फेफड़ों में Alveoli वगैरह की वजह से होती है। अब जो Alveoli ने क्या किया, अब मान लीजिए ऑक्सीजन या एयर Alveoli तक आई। अब Alveoli आने के बाद इसमें क्या है? ब्लड सेल्स हैं। इनमें क्या है? ब्लड सेल्स हैं। तो अब ब्लड में हीमोग्लोबिन होगा, ब्लड में हीमोग्लोबिन यानी एच बी, एच बी से शो करते हैं। ब्लड में क्या होगा? हीमोग्लोबिन यानी एच बी। अब ये जो एच बी है, ये Alveoli क्या करेगी? इसको ऑक्सीजन दे देगी। एच बी क्या दे देगी? इसको ऑक्सीजन दे देगी। Alveoli क्या करेगी? इसको ऑक्सीजन दे देगी, यानी एच बी ओ टू। अब ये क्या बन गया? हीमो ऑक्सी हीमोग्लोबिन। अब ये हीमोग्लोबिन क्या करेगा? हमारे शरीर के अंतर्गत नसों का पूरा जाल बिछा हुआ है, तो ब्लड के थ्रू ही ये ऑक्सीजन पूरे शरीर में जा सकती है। तो जब नसों का, वेसल्स का हमारे अंदर पूरा जाल बिछा हुआ है, तो ये जो हीमोग्लोबिन है H B O two oxy haemoglobin, सभी सेलों को जाकर क्या देगा? ऑक्सीजन देगा। अब ऑक्सीजन देने के बाद वो सेल क्या करेगी? माइटोकॉन्ड्रिया के अंतर्गत यानी ग्लूकोज को जाकर ये तोड़ देगी। जब ये ऑक्सीजन ग्लूकोज को तोड़ देगी तो उससे सी ओ टू रिलीज होगा, सी ओ टू साथ में एच टू ओ, कुछ वाटर भी रिलीज होगा। अब वो सी ओ टू रिलीज होगा, जब ये सी ओ टू रिलीज होगा तो ये एच बी हीमोग्लोबिन क्या करेगा? अब इस सी ओ टू को लेकर ब्लड ब्लड सेल्स में क्या होगा? हीमोग्लोबिन होगा, सभी में हीमोग्लोबिन होगा। तो अब ये हीमोग्लोबिन क्या करेगा? पहले ये कहाँ लेकर जाएगा? यानी पहले ये शरीर के सभी भागों में क्या लेकर जा रहा है?
H B O two. उसके बाद अब ये H B C O two यानी सेल्स को अब क्या दे चुका है। उसके बाद सेल्स में ऑक्सीजन को लेकर क्या हुआ है, ऑक्सीजन चला है, जिसकी वजह से ग्लूकोज टूट चुका है और ग्लूकोज के टूटने के बाद CO2 और H2O produce हुए हैं, बने हैं, साथ में ऊर्जा बनी है। तो अब ये Hb क्या करेगा, CO2 ऊर्जा तो हमारे काम आएगी, जो हम काम कर रहे हैं, बोल रहे हैं, चल रहे हैं, फिर रहे हैं, तो वो ऊर्जा किसमें रिलीज हो जाएगी, चलने फिरने काम करने में। अब ये CO2 क्या करेगा, CO2 हम बॉडी में रख नहीं सकते, इसको हमें निकालना ही होगा। तो CO2 और साथ में कुछ वाटर भी निकाल निकालेंगे हम। तो CO2 अब ये Hb क्या करेगा, हीमोग्लोबिन CO2 को ले जाकर अब ये Hb CO2 को लेकर आएगा वापस। अब ये Hb CO2 को लेकर आया वापस और किसको दे देगा, दोबारा से Alveoli को दे देगा। अब ये Alveoli क्या करेगी, Alveoli पुनः दोबारा से वापस जाएगी, किसके थ्रू, ब्रोंकियोलस के थ्रू जाएगी, फिर Trachea के थ्रू जाएगी, एंड then larynx, pharynx, उसके बाद नेजल के थ्रू निकलेगी। यानी पहले Inhalation में क्या हुआ, हमने ली Inhalation में CO2 ली, उसके बाद Exhalation में CO2, Inhalation में O2 ली, O2 ही हम बॉडी में रख सकते हैं, और उसके बाद Exhalation में हमने CO2 भी निकाली, साथ में नाइट्रोजन भी, कुछ वाटर भी निकाला, लेकिन आपके बाद वाटर थोड़ा ज्यादा निकलेगा क्योंकि ग्लूकोज जब टूटा है तो साथ में वाटर भी निकला है, CO2 plus water भी निकला है, तो वाटर भी, नमी क्या है, ज्यादा निकलेगी। तो ये हमने देखा। अब ये मैंने ब्लू और ये रेड क्यों बनाए हैं ये भी जान लीजिए। ये रेड इसलिए बनाए हैं, जो HbO2 होगा हमारा, उसका रंग थोड़ा लाइट लाइट रेड होगा, इसका रंग कैसा होगा, राइट रेड, राइट थोड़ी लाइट रेड होगा। जबकि HbCO2, जब CO2 मिल जाएगी तो इनका डार्क रेड हो जाएगा, डार्क रेड। अब यदि हम दोनों लाइट और डार्क रेड बनाएंगे तो अंतर करने में थोड़ा कम आसानी होगी। तो बुकों में ज्यादातर क्या कर रखा है कि ब्लू कलर से किसको बना रखा है, HbCO2 को बना रखा है, और रेड कलर से किसको बना रखा है, HbO2 को बना रखा है, सुविधा की दृष्टि से बना रखा है। तो आपको समझ में आया होगा। तो ये जो इनमें Alveoli में भरे हुए हैं, यानी ये आया हुआ HbCO2 है, यानी हीमोग्लोबिन और CO2 है। अभी वापस जाएंगे, फिर साथ में क्या है, नेजल के थ्रू ही निकलेंगे। तो आज हमने श्वसन का फर्स्ट पार्ट पढ़ा, अब थोड़ा जो बचा हुआ भाग है उसके बारे में हम कम कल अध्ययन करेंगे। अब इसके बाद हम कल अध्ययन करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर।